आप सोचते होंगे mukesh ambani को तो जेड प्लस सिक्योरिटी मिली है, उनका क्या है, कोई उखाड़ लेगा। नहीं, उनके खिलाफ भी साजिश रची जा रही है। उनके भैया एंटीलिया जो भैया बंगला है उसके बाहर क्या मिलती है, स्कॉर्पियो और इनोवा खड़ी रहती है पार्क संदिग्ध हालत में, जिसकी भैया जांच की जाती है तो पता लगता है कि उसके अंदर 20 जिलेटिन स्टिक्स हैं और भैया 20 फर्जी नंबर प्लेट्स है, जिसमें से कुछ नंबर नंबर तो उस गाड़ी के हैं जो भैया mukesh ambani के भैया जो स्टाफ है जो उनके पीछे चलती है उन गाड़ियों का है। और ये जो स्कॉर्पियो खड़ी रहती है इसको साढ़े बारह बजे 24 फरवरी की रात को लगभग साढ़े बारह बजे हाजी अली जो जंक्शन है वहाँ पे 10 मिनट खड़े देखा गया था। तो ये एक ऐसी चीज़ है, ये समझना पड़ेगा कि mukesh ambani के पीछे कुछ एंटी नेशनल ताकतें या फिर यहाँ पे तो भैया शक जा रहा है, इसके ऊपर मैं आगे बात करूंगा कि भाई महाराष्ट्र सरकार के ऊपर ही कहीं यही कोई धमकाने की रणनीति तो नहीं यहाँ पे कर रहे हैं इनके खिलाफ, ये समझना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप बहुत अच्छे से जानते हो भाई, ये हर जना सुनता है मीडिया में भी, mukesh ambani और मोदी जी आपस में एक तरफ झुकाव रखते हैं। तो क्या यहां पे भैया महाराष्ट्र की सरकार किसी तरह का मैसेज देना चाह रही है? कैसे इस चीज को हम आगे बात करते हैं। तो भैया आपको पहले बता दूं क्या है पूरा मामला। जैसे कि भैया वहां पे एक स्कॉर्पियो मिलती है जो संदिग्ध हालत में मिलती है और उसके बाद भाई वहां पे देखा जाता है तो 20 जिलेटिन स्टिक्स मिलती हैं, इस पे जांच होती है, पता लगता है बाद में जांच में कि भैया ये मनसुख हीरेन करके एक व्यक्ति है, उसकी स्कॉर्पियो है। अब भाई जब उस व्यक्ति तक पहुंचा जाता है, सबसे पहले एक रिपोर्टर के द्वारा उस मनसुख हीरेन को पता लगता है, क्योंकि मनसुख हीरेन ने लेटर लिखा था चीफ मिनिस्टर को, बहुतों को नहीं पता है। जी हां, उद्धव ठाकरे जी को, अनिल देशमुख जी को लेटर लिखा गया था इस व्यक्ति ने कि मुझे फंसाया जा रहा है। आज वो मनसुख हीरेन जिंदा नहीं है। जी हां, वो स्कॉर्पियो का मालिक जिंदा नहीं है। अब क्या होता है कि भैया जब वो स्कॉर्पियो मिलती है, जब उसकी जांच की जाती है तो पता लगता है जो भैया उसका नंबर है, चेसिस नंबर, उसके साथ छेड़छाड़ की है, उसको कुतरा गया है जिससे कि कोई पता ना लगा पाए। लेकिन क्या होता है कि भाई पता लग जाता है और मनसुख हीरेन तक पहुंचा जाता है। मनसुख हीरेन को भैया पुलिस ले जाती है। कौन ले जाता है? Sachin Vaze जी ले जाते हैं। Sachin Vaze वही है दागी पुलिस वाले, वही दागी पुलिस वाले जिनका आपको पता है कि किस तरीके से भैया इनके भैया एनकाउंटर स्पेशलिस्ट और इनके ऊपर इतने आरोप थे कि इनको सस्पेंड कर दिया गया था। बाद में शिवसेना की पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं और शिवसेना ज्वाइन करने के बाद भाई अब जब महाराष्ट्र की सरकार किसकी, उद्धव ठाकरे की सरकार है, शिवसेना की सरकार है, वापस से इनको भैया ड्यूटी पे ले लिया जाता है। एक करप्ट पुलिस वाले को एक ऐसी सरकार जिनकी पार्टी में हो गए उनको वापस वर्दी दे दी जाती है। क्यों? आप समझ सकते हो, ये काम करने के लिए। अब क्या होता है, आपने इस चीज को गंभीरता से समझना कि Sachin Vaze जी भैया लेके जाते हैं, बातचीत होती है, जो भी होता है, इसके बाद ये व्यक्ति मृत पाया जाता है। अब जी हां, अब इनकी मृत्यु हो चुकी है संदिग्ध हालत में और कहा गया है, मतलब मुंबई पुलिस का तो एक सिंपल सा है कि इन्होंने सुसाइड कर लिया, ठीक है, बट इसके ऊपर यह आरोप जाता है कि एक ऐसा व्यक्ति, एक गाड़ी मिलती है संदिग्ध हालत में, भैया वहां पे बॉम्ब बनाने की प्रक्रिया है और उसके बाद आप ये कह रहे हो कि भाई उस व्यक्ति ने सुसाइड कर लिया। अब अहम चीज है जो भैया सवाल उठाए गए, किन्होंने? देवेंद्र फडणवीस ने, जो क्या के सवाल कर रहे हैं कि यहाँ पे बहुत बड़ी साजिश है, ये गंभीर है, इसको समझना। उनकी मृत्यु से पहले देवेंद्र फडणवीस ने ये सवाल किया था कि भाई उनको सिक्योरिटी दी जानी चाहिए, ये सवाल कर चुके थे और आज उनकी मृत्यु हो चुकी है। उन्होंने ये कहा था भाई Sachin Vaze एक ऐसा दागी पुलिस वाला क्यों वहां पे पहुंचता है, क्यों वो सबसे पहले वहां पे पहुंचता है जहां पे भैया मृत शरीर पाया गया और जो लेटर मिलता है, जो भैया सारी चीजें मिलती है वो उसी को मिलती है। आप समझना इस चीज को, ये गंभीर है। तो देवेंद्र फडणवीस ने इस चीज के ऊपर पहले ही सवाल कर दिया था कि भैया यहां पे मनसुख हिरेन को सिक्योरिटी दी जानी चाहिए, है ना। अब आपको ये समझना पड़ेगा कि यहाँ पे क्यों दाल में कुछ काला नजर आता है। अब आप देखते हो Sachin Vaze, जो कि मैंने आपको बता दिया दागी पुलिस वाला है, ये ही क्यों वहां पे सबसे पहले पहुंचता है। और अब, अब समझना, जब पहले ही देवेंद्र फडणवीस ये चीज बता चुके हैं कि मनसुख हिरेन के साथ Sachin Vaze जी की पहले दो हज़ार भैया उन्नीस में फोन पे बात हुई है, जब सीडीआर निकाले गए इनके, तो भैया कॉल रिकॉर्ड्स में इनकी बातचीत है, वही Sachin Vaze. और यही Sachin Vaze भाई पुलिस वाले जो हैं, जो वहां पे पहुंचते हैं जब इनकी मृत्यु हो चुकी है, कैसे भाई? और इन्हीं को भैया ये केस सौंप दिया जाता है। और यानी कि यहां पे एक साजिश मानी जा रही है कि यहां पे महाराष्ट्र सरकार धमकी दे रही है और इस पूरी साजिश में लिप्त हैं। ये तो आपने देखा है महाराष्ट्र सरकार बहुत सक्षम है इन सब चीज़ों को करने में, हर चीज़ों को छुपाने में, साक्ष्यों को छुपाने में। सुशांत की मृत्यु यहाँ पे एग्जाम्पल है, अर्नब गोस्वामी को जेल में डालना यहाँ पे एग्जाम्पल है। वही Sachin Vaze जी अर्नब गोस्वामी जी के केस को लीड किए और आज आप देख सकते हो। क्लियर है, बहुत अच्छे से समझ रहे हो। तो यहां पे इनके ऊपर यह आरोप लगता है कि भाई ये लोगों के मन में सवाल है, देवेंद्र फडणवीस जी ये सवाल पूछ रहे हैं, जब हमने आपको बोल दिया था उसके बाद मृत्यु कैसे हो गई, यानी कि इन्होंने उसके ऊपर सवाल किया और आज वो मार, मारे गए। जब उस व्यक्ति का नाम उछला तो आज वो जीवित नहीं है। Sachin Vaze जी का इनके संपर्क है और Sachin Vaze जी ही सबसे पहले क्यों पहुंचते हैं उस मृत शरीर के पास जो पहले से इस व्यक्ति को जानता है, लेकिन इन्होंने ये रिवील नहीं किया है। आप समझना, ये सीडीआर में देवेंद्र फडणवीस जी बता रहे हैं जो विपक्ष में अभी, तो ये वहां पे राजनीति चल रही है। अब मनसुख जी की मृत्यु क्या कोई बड़ी साजिश है? क्या अर्नब गोस्वामी जी को दबाने की, धमकाने की एक कोशिश करना चाह रही थी महाराष्ट्र सरकार और ये पकड़ी नहीं जाए, ये एक्सपोज ना हो जाए, इसलिए उस व्यक्ति को मरवा दिया गया? परिवार का आरोप है, मैं आपको बताता हूं कि भाई ये कहा जा रहा है कि मनसुख हिरेन की जो लास्ट मोबाइल लोकेशन थी वो कहां पे थी? पालघर जिले का विरार इलाका है, वहां पे। पालघर का क्यों नाम आता है? साधुओं की हत्या पालघर। अभी भैया नौसेना अधिकारी की हत्या कहां पे?
पालघर। और अब हम देख रहे हैं मनसुख की भी लास्ट लोकेशन कहां पे, पालघर। अब देखो थोड़ा सा गंभीर यहां पे यह है, लास्ट लोकेशन पालघर है और उनका शव ठाणे की कलवा क्रीक में मिला है। इतनी भैया गैप कैसे, इतना अंतर कैसा हो सकता है दोनों लोकेशन में? इतना अंतर नहीं हो सकता। पालघर में भैया आपकी मोबाइल की लास्ट ट्रेस हो रही है लोकेशन और आपका शरीर दूसरी जगह पे मिल रहा है, ये आरोप गंभीर है कि यानी कि उनको वहां पे मारा गया है पालघर, जैसे कि आप समझ चुके हो, और फिर यहां पे लाके छोड़ दिया गया है। ठीक है, इसको खुदकुशी साबित करने के लिए जिस तरीके से आपको देखा है चेन्नई में पकड़ा जाता है, चेन्नई से पालघर ले जाके उस व्यक्ति को मार दिया जाता है, जला दिया जाता है। तो ये चीजें हमें क्यों पालघर में इतना क्राइम ज्यादा देखने को मिल रहा है? पालघर में ऐसा क्या है? महाराष्ट्र सरकार ऐसा क्या छुपा रही है? Sachin Vaze जी क्या ऐसा कर रहे हैं, गिरोह चला रहे हैं? ये बहुत बड़ा गंभीर है। एनसीपी के राज में क्या हो रहा है? शरद पवार जी ऐसा क्या करते हैं? ये गंभीर सवाल है और लोगों को ये पूछना चाहिए, इनसे, इनके खिलाफ निकल के बोलना चाहिए। तो आज ये व्यक्ति मनसुख हिरेन जो है, जिन्होंने भैया ये कहा, इन्होंने लेटर लिखा था चीफ मिनिस्टर को, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं इनका क्या लेटर था। मनसुख हिरेन ने यहां पे लिखा, पहले तो अपना परिचय दिया, तो वो लिखता है मैं अपनी पत्नी और बच्चों के साथ पिछले 16 सालों से ऊपर लिखे पते पर रह रहा हूं। तो भैया स्टार्टिंग में जो उन्होंने एड्रेस लिखा था, मेरी उम्र 46 वर्ष की है, 46 साल की है और मैं कार एक्सेसरीज के बिजनेस से पिछले 21 साल से जुड़ा हूं। मैं स्टाइल क्लासिक कार डेकोर नाम से शॉप चलाता हूं। मैं एक शांति प्रिय व्यक्ति हूं और मेरा कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। ये क्लियरली वहां पे कहते हैं। उसके बाद लिखते हैं 2018 में मैंने अपना इस्तेमाल के लिए स्कॉर्पियो खरीदी थी। 17 फरवरी 2021 की शाम स्कॉर्पियो का number M H zero two A Y two eight one five से दक्षिण मुंबई स्थित क्राफर्ड मार्केट किसी काम के लिए ठाणे की अपनी दुकान से निकला था। एरोली का ब्रिज खत्म होकर विक्रोली इलाके का जो सर्विस रोड शुरू होता है उस पर स्कॉर्पियो कार की स्टीयरिंग लॉक हो गई, जिसकी वजह से मैंने स्कॉर्पियो ईस्टर्न एक्सप्रेसवे पे साइड में पार्क कर दी और ओला से मुंबई आया। ठीक है, अगले दिन यानी 18 फरवरी 2021 को करीब 12 बजे मैं अपनी गाड़ी को लेने के लिए ईस्टर्न एक्सप्रेसवे पे पहुंचा और मुझे पता चला कि मेरी गाड़ी वहां नहीं है। सोचो आप, इनकी गाड़ी वहां से चोरी हो चुकी थी। कुछ देर खोजने के बाद विक्रोली पुलिस स्टेशन गया और वहां पर गाड़ी चोरी की एफआईआर दर्ज कराई। ये एफआईआर करवा चुके थे। ठीक है, 25 फरवरी को दिन में 11 बजे एंटी टेरर स्क्वाड एटीएस, 24 फरवरी जैसे कि मैंने आपको बताया भाई mukesh ambani के घर के बाहर गाड़ी दिखी थी, तो 25 फरवरी को दिन में 11 बजे एटीएस एंटी टेरर स्क्वाड में तैनात दो पुलिसकर्मी मेरे घर आए। मुझे हैरत में डालने वाली बात बताई। उन्होंने बताया कि चोरी हुई स्कॉर्पियो mukesh ambani के घर के बाहर बाहर बरामद हुई।
कुछ देर पूछताछ के बाद वहां से चले गए। अगले दिन यानी 26 फरवरी को शाम 4 बजे चार पुलिसकर्मी मेरे घर आए, मुझे अपने साथ विक्रोली पुलिस स्टेशन ले गए और सुबह 6 बजे तक हिरासत में रखा। इसके बाद उन्होंने ही मुझे घर पर ड्रॉप किया। मतलब 4 बजे ले गए, सुबह 6 बजे तक हिरासत में रखा है, समझो। 27 फरवरी, अब 26 से 27 आ गई, सुबह 11 बजे विक्रोली पुलिस स्टेशन से एक फोन आया। इसी दिन 3 बजे घाटकोपर पुलिस स्टेशन से एक कॉल आई। इसके बाद 1 मार्च 2021 को मुझे नागपाड़ा एटीएस टीम ने बुलाया और इसी दिन क्राइम इंटेलिजेंस यूनिट के ऑफिस में मुझे Sachin Vaze ने फोन कर बुलाया था। ठीक है, अब सभी जगहों पर बारी बारी से लगभग एक जैसे सवाल पूछे गए। एनआईए ऑफिसर ने भी मुझसे पूछताछ की और इसके बाद ज्वाइंट सीपी भाबरे ने भी मुझ पर वही सवाल पूछे, मुझसे वही सवाल पूछे। ठीक है, विभिन्न जांच एजेंसियों द्वारा बार बार की गई पूछताछ की वजह से मेरा सुकून डिस्टर्ब हुआ है। इस मामले में मैं एक पीड़ित हूं, लेकिन मुझे एक आरोपी की तरह ट्रीट किया जा रहा है। मुझे कई न्यूज़पेपर वाले और टीवी चैनल के रिपोर्टर्स द्वारा भी बेवजह परेशान किया जा रहा है। सबसे हैरान करने वाला फोन कॉल एक रिपोर्टर ने किया। उसने मुझे बताया कि मैंने इस केस में एक, मैं इस केस में एक सस्पेक्ट हूं, मुझे किसी के बारे में कोई जानकारी नहीं है, इसके बावजूद मुझे लगातार परेशान किया जा रहा है। मैं पहले ही अपनी सारी सफाई विभिन्न जांच एजेंसियों को दे चुका हूं, इसके बावजूद मुझे लगातार परेशान किया जा रहा है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं, ये जो स्कॉर्पियो है इसकी जांच किसको दे दी गई है, एटीएस को दे दी गई है मुंबई में। अब यहाँ पे Sachin Vaze जी, आप देखो ये यहाँ पे दिक्कत आ जाती है, Sachin Vaze जी यहाँ पे इस चीज़ को लीड कर रहे हैं, है ना। सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि भैया ये लेटर जो सामने आया है, जो दर्शाता है कि किस तरीके से इन्होंने मुख्यमंत्री को लेटर पत्र लिखा था, लेकिन उसके बाद भी कुछ संज्ञान नहीं लिया जाता है। तो भाई अब ये जो पत्र लिखा, अब जैसे यहाँ पे हमें एक चीज जो समझ में आ रही है, यहाँ पे या तो ये mukesh ambani जी को धमकी देने की कोशिश थी महाराष्ट्र सरकार और इनके द्वारा जो साजिश करता है कि भाई mukesh ambani जी जो ये पूरा चलाते हैं करते हैं इस चीज में दूर हो जाए, जो 5G के ऊपर जो काम कर रहे हैं जिसमें भैया श्रेय किसको जा रहा है, मोदी सरकार को जा रहा है, तो भाई वो शांत हो जाए, ये स्पेक्ट्रम स्पेक्ट्रम छोड़ें और यहाँ पे इनके लिए दिक्कत हो जाएगी महाराष्ट्र सरकार के लिए। तो यानी कि ये धमकी देने की साजिश थी। Sachin Vaze ही क्यों लीड करता है, यहाँ पे ये सवाल उठाते हैं देवेंद्र फडणवीस। उन्होंने कहा यहाँ पे एनआईए जांच होनी चाहिए, ये जो पूरा कांड हुआ है इसके ऊपर एनआईए जांच करनी चाहिए क्योंकि ये बहुत बड़ा एक कांड चल रहा है। और यहाँ पे दूसरा जो मत जाता है, जो लोग कह रहे हैं कि भाई अर्नब गोस्वामी जी को तो कहीं यहाँ पे फंसाने की कोशिश नहीं है कि mansukh hiren ये जो भैया जिस व्यक्ति को इसलिए मार दिया क्योंकि सच सामने आ जाता। नॉर्मली यहाँ पे ये कोशिश कर रहे थे कि अर्नब गोस्वामी जी जो एंटी नेशनल, जिनको आतंकवादी तो इन्होंने घोषित कर ही दिया है, उनके द्वारा ये सारी चीजें रची जा रही है। ये कुछ लोगों का कहना है। बाकी मेरे को अर्नब गोस्वामी जी वाली जो ये बात है इस पे इतने साक्ष्य नहीं लगते हैं, बट इस पे जरूर लगता है कि ये एक तरह से धमकी देने का किनको इशारा है, mukesh ambani जी को। अब ये समझने का विषय है दोस्तों, आपके हाथ में कि आप गलत के खिलाफ बोलना शुरू कर दो। कब तक ऐसे अंधों की तरह, कब तक ऐसे अंधों की तरह जो लोग आज भी हमें आके कहते हैं कि भाई महाराष्ट्र सरकार उद्धव ठाकरे बहुत बढ़िया है, आप बहुत गलत जगह जी रहे हो। यहाँ पे अराजकता फैल चुकी है, यहाँ पे क्राइम रेशियो ज़्यादा है, यहाँ की पुलिस लड़कियों को नग्न करके हॉस्टल में घुसती है, उनको नग्न करके उनको डांस करवाती है, पुलिस लड़की के साथ रेप करती है, यहाँ की वर्दी खाकी वर्दी बदनाम हो रही है। आपको इसके खिलाफ बोलना पड़ेगा। पालघर में साधुओं की हत्या कर दी जाती है, उसमें खाकी वर्दी बदनाम होती है, उस भीड़ में ये खाकी वर्दी ही भाई छोड़ देती है, नाम खराब कर रही है हमारे देश का। ये मुंबई पुलिस, ये महाराष्ट्र सरकार आज नाम खराब कर दी है। आप अगर आज निकल के नहीं आओगे, इसके विरोध में नहीं बोलोगे तो बदलाव नहीं आएगा, और बदलाव लाने के लिए आपको बाहर आना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा। मैं उम्मीद करता हूं कि भाई आप निकलोगे, बोलोगे। बाकी आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, वहां मुझसे जुड़ सकते हैं। ओ एस के डी मेरा यूज़र नेम है। जय हिंद।